हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic। आज हम बात करेंगे कि जिन लोगों को कोविड हो गया या जिन लोगों ने वैक्सीन ले लिया है उसके बाद उन्हें सेक्सुअल पावर समाप्त हो गई, सेक्सुअल वीकनेस बहुत ज़्यादा है, फंक्शनल वीकनेस बहुत ज़्यादा है, उन्हें एक डिप्रेशन वाली स्टेज या फिर एक बहुत ही थकान उन्हें रहती है और बहुत सारी प्रॉब्लम्स, एक पॉजिटिव एनर्जी वो महसूस नहीं करते और वो डे टू डे लाइफ में महसूस कर रहे हैं। और सबका ये एक क्वेरीज है कि अब क्या करें, आखिर कैसा क्या है इसका इलाज, क्यों ऐसा हो गया, ये ऐसा तो नहीं है कि पूरी ज़िंदगी भर ये हमारी जो स्ट्रेंथ है नहीं वापस आएगी और हम काफ़ी हेल्पलेस रहेंगे। तो सबसे पहली बात यह है कि कोविड जिन लोगों को हुआ है या जिन लोगों को वैक्सीन लगा है, तो आप इसको ये समझिए कि यदि हमें वैक्सीन लगे या हमें कोविड हो जाए, हमारा पूरा जो इम्यून सिस्टम है ये एक ऑटो इम्यून डिसीज़ की तरह ही हमारे बॉडी को अटैक करता है। यानी कि यदि आपको नमूनिया हो जाए तो पूरी बॉडी को में फैलता है, वो पूरी बॉडी की इम्यूनिटी को चपेट में लेता है। और जब ब्लड प्रेशर या फिर ऑक्सीजन लेवल कम होता है या फिर आपको दूसरी प्रॉब्लम्स आती हैं तो पूरा बॉडी के सिस्टम पे एक लोड आता है। तो इस कारण देखा गया है कि बहुत सारे लोगों में एक फंक्शनल वीकनेस और जो एक मेटाबॉलिक फंक्शन है, जो आपका जो सिस्टम है वो काफ़ी हद तक रेगुलेट अभी नहीं हो पाया है। हम एक नॉर्मल लाइफ में एक नॉर्मल फीलिंग के साथ, एक नॉर्मल फीलिंग के स्ट्रेंथ के साथ अभी भी हम अच्छा महसूस नहीं करते। तो ये हो सकता है कुछ लोगों में इस तरह की वीकनेस या सेक्स पावर, पावर का ख़त्म होना, लेकिन इससे डिसअपॉइंट होने की या परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। आवश्यकता इस बात की है कि अब आगे हम इसको कैसे रिस्टोर करें। कुछ टाइम लगेगा आपकी जो स्ट्रेंथ है, जो आपका सिस्टम है, उसको नॉर्मल हो, होने में, रेगुलेट होने में, रिस्टोर होने में, बट ये ऐसा आप कर सकते हैं। यदि आपको बहुत ज़्यादा वीकनेस लगती है और आपको बहुत ज़्यादा थकान होती है तो सबसे पहले आप अपने खाने में अच्छे क्वालिटी का प्रोटीन शामिल करें। आप दो अंडे खा सकते हैं या फिर आप 100 ग्राम पनीर पर डे ऐड कर लें, या फिर अपने खाने में सोयाबीन शामिल करें। दूसरे लेवल पे आप अखरोट, बादाम शामिल करें, चीनी की जगह आप गुड़ खाएं, प्लस आप वॉक करना स्टार्ट करें, क्योंकि वॉकिंग से भी आपको सिस्टम काफ़ी रिस्टोर होगा और आपका जो ब्लड का सर्कुलेशन है वो काफ़ी बेटर होगा। अच्छी क्वालिटी की नींद लें, प्लस मेक श्योर करें कि तीन से चार लीटर आप लिक्विड लें। यदि बहुत ज़्यादा किसी को कमज़ोरी लगती है तो वो अपने फूड के लेवल पे अश्वगंधा या केसर भी शामिल कर सकते हैं। That is a good quality multivitamins.
Which regulate the blood in whole body. पूरी बॉडी में आपको वो एनर्जी प्रोवाइड कराएगा और ब्लड का सर्कुलेशन करेगा। इसके साथ साथ ज़रूरी है कि यदि आपको फिर भी कमज़ोरी बनी रहती है और आप मोर देन 40 हैं तो फिर आप विटामिन बी ट्वेल्व और D as a supplementary food आप अपने खाने में ऐड कर सकते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व का एक टैबलेट डेली थ्री मंथ्स तक आप ले सकते हैं, like Neurobion Forte, Neurobion plus या वीकोजाइम फोर्ट, एक टैबलेट डेली आप तीन महीने तक खाइए। प्लस इसके साथ आप Calcirol sachet which is vitamin D, एक सैचेट हंड्रेड एम एल मिल्क में डिज़ोल्व करके हफ्ते में एक बार आप लें। ये आप ट्वेल्व वीक्स लें, यानी बारह सैचेस सैचेट का ये एक कोर्स होता है, ये आप ले लीजिए। उसके बाद आप अपने खाने में तीन सौ से चार सौ एम एल मिल्क लें और यदि आपको बहुत ज़्यादा वीकनेस है तो मिल्क के साथ केसर या कोई प्रोटीन पाउडर भी आप ऐड कर सकते हैं। बट मेक श्योर करें कि आप ट्वेंटी से थर्टी मिनट्स वॉक कर लें और seven to eight hours sleep लें। प्लस आप अपने फूड के अंदर healthy vegetables, green red vegetables plus fruit शामिल करें। चुकंदर, गाजर, टमाटर और सेब, ये चारों चीज़ें आप शामिल करें। इनसे न केवल आपका डाइजेस्टिव सिस्टम रेगुलेट होगा बल्कि आपका ब्लड का जो फॉर्मेशन है वो स्टार्ट होगा और ब्लड का जो फ्लो है वो कम्प्लीटली पूरी बॉडी में नॉर्मलाइज हो जाएगा और आपका डाइजेस्टिव सिस्टम भी नॉर्मल हो जाएगा, जिससे कि ये आपकी सेक्सुअल वीकनेस दूर हो जाएगी। यदि उसके बावजूद भी आपको कोई कमज़ोरी बनी रहती है तो फिर आप अपने फिजिशियन से कंसल्ट करें, अपने सिम्टम्स को डिस्कस करें। फिर हमें आपका ब्लड प्रेशर, डायबिटीज़ चेक करना होगा, थायराइड चेक करना होगा, क्योंकि ये तीनों पैरामीटर बहुत इंपॉर्टेंट हैं। यदि आपको हाइपोथायरॉयडिज्म हो गया है, यानी थायराइड थायरोक्सिन सोडियम हार्मोन्स की डेफिशिएंसी आपको आ रही है, तो फिर ये बहुत मुश्किल है रेगुलेट करना सिस्टम को। यदि ब्लड प्रेशर है तो उसको ट्रीट करना पड़ेगा और यदि आपको ब्लड शुगर हायर साइड रहता है तो उसको नॉर्मल करने की कोशिश करनी होगी आपको, तभी आप नॉर्मल रेगुलेट एक सस्टेनेड हेल्दी लाइफ जी पाएंगे और आपकी जो सेक्स पावर है वो जर्नली ग्रेजुअली रिटेन हो जाएगी और थ्री टू सिक्स मंथ में आप कंप्लीटली नॉर्मल फील करेंगे। Thank you very much and take care yourself.